नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका DRISHTI IAS के news on map world programme में। मैं हूं केवल आपके सामने। आज हम बात करेंगे बीते एक सप्ताह में दुनिया में रही प्रमुख जगहों के बारे में मानचित्र पर आधारित प्रश्नों के माध्यम से। तो शुरुआत करेंगे बीते सप्ताह के अभ्यास प्रश्न से। सवाल है, अमेजन नदी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस नदी का अधिकांश प्रवाह दक्षिणी गोलार्ध में है। दूसरा है, इस नदी का मुहाना भूमध्य रेखा के निकट है। तीसरा है, यह समुद्र में जल निकास के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी है। उपर्युक्त में से कौन से कथन सही हैं? एक और दो या फिर एक और तीन, दो और तीन या उपर्युक्त सभी। अब चलिए हम देखते हैं सबसे पहले अमेजन नदी है कहां पे। अब आप देखें, आपको आना पड़ेगा कहां पे। सबसे पहले आप देखें अमेजन नदी का विस्तार कहां से कहां तक है। तो आप दक्षिणी अमेरिका में अगर आप आगे बढ़ें एक तरफ से तो आपको अमेजन नदी का विस्तार ये सारा क्षेत्र देखने को मिलेगा। यहां पे देखें तो ये उसका पूरा नदी बेसिन क्षेत्र है। अब ये आप देखें, ये पूरा विस्तार देखने को मिलता है आपको। आप पेरू से आगे बढ़ते जाएंगे, ब्राजील में होते हुए माउथ ऑफ अमेज़न ये यहाँ पे है। लेकिन ऑप्शन देखें, इस नदी का अधिकांश प्रवाह दक्षिणी गोलार्ध में है। कैसे पता चलेगा? नदी की बात हो रही है, नदी तंत्र की बात नहीं। लेकिन फिर भी चलिए एक बार देखते हैं जरा पास। अब आप देखिए यहां पे ये एक मैरानो नदी है और एक उक्याली है, और ये जब मिल जाते हैं तो ये यहाँ पे अमेज़न नदी के नाम से जाने जाते हैं पेरू में, और उसके बाद फिर ये आगे बढ़ते जाते हैं। और ये सारा का सारा क्षेत्र कहां पे है देखिए, ये जीरो डिग्री भूमध्य रेखा है, उसके दक्षिण में है, तो हम कह सकते हैं दक्षिणी गोलार्ध में है। और ये नदी पूरी देखिए दक्षिणी गोलार्ध में ही जाती हुई दिखाई दे रही है। लास्ट में माउथ ऑफ अमेज़न में आती है तो थोड़ा सा पार्ट इसका उत्तर में जाता है, लेकिन अधिकांश पार्ट दक्षिण में है, तो हम कह सकते हैं कि हाँ, इस हिसाब से पहला वाला स्टेटमेंट सही है। दूसरा देखिए, मुहाना भूमध्य रेखा के निकट है। अगर इसका मुहाना देखें तो भूमध्य रेखा के निकट नहीं होता तो हल्की सी उत्तर में क्यों जाती, एकदम वहां पे ही है, पास में देख लीजिए एक बार, इसमें भी देख सकते हैं भूमध्य रेखा के निकट है, ये भूमध्य रेखा जा रही है, तो दूसरा स्टेटमेंट भी सही है। अब तीसरा देखिए, यह समुद्र में जल निकास के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी है। जल निकास के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी है, यह तथ्यात्मक जानकारी अमेजन नदी के बारे में बिल्कुल सही है। यानी कि तीनों ही स्टेटमेंट सही है, तो हम कहेंगे डी, उपर्युक्त सभी। अब उसके बाद आगे बढ़ते हैं और उसके लिए एक जरूरी जानकारी है आगे आने वाले सवालों के पहले कि DRISHTI IAS के जितने भी सेंटर हैं, ऑफलाइन सेंटर जैसे कि जयपुर, करोलबाग, इंदौर, प्रयागराज, लखनऊ, हर जगह पर नए जीएस आईएएस फाउंडेशन बैच शुरू हो रहे हैं और एडमिशन सब में चालू है। जैसे कि करोल बाग में तेरह नवंबर से सामान्य अध्ययन का जीएस फाउंडेशन बैच शुरू हो रहा है, इंदौर में ग्यारह नवंबर से, लखनऊ में उनतीस नवंबर से और जयपुर में सत्ताईस नवंबर से। तो आप इन सेंटरों में जाकर के जानकारी ले सकते हैं इस जीएस फाउंडेशन बैच के बारे में, या फिर आपको एक नंबर देता हूं।
eight seven five zero one, eight seven five zero one. इस नंबर पर आप कॉल करके भी जानकारी ले सकते हैं। अब हमारे अगले सवाल पे आ जाते हैं, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? पामीर पर्वत ताजिकिस्तान में स्थित है, दूसरा यह अफगानिस्तान, पाकिस्तान और चीन की सीमाओं के पास स्थित है, फिर है यह पर्वत श्रृंखला केवल ताजिकिस्तान और अफगानिस्तान में फैली हुई है। आपको बताना है कौन सा ऐसे कथन इसमें सही है। अब यहां पे देखिए, यह पामीर पर्वत ताजिकिस्तान में स्थित है। सबसे पहले यहीं से शुरू करते हैं। ये जो हाईलाइटेड पार्ट ज्यादातर आप देख रहे हैं पामीर पर्वत श्रृंखला का पार्ट है, और आप देखें तो ताजिकिस्तान में आपको पामीर पर्वत दिखाई देता है। तो इस तरह से देखा जाए तो पहला स्टेटमेंट तो आपको सही हो दिखाई दे रहा नक्शे के आधार पर। यह अफगानिस्तान, पाकिस्तान, चीन की सीमाओं के पास है, क्या सच में ऐसा है? तो देखिए चीन भी है, अफगानिस्तान भी है, पाकिस्तान भी है, उनकी सीमाओं के पास में स्थित है, तो ये बात भी सही है। फिर उसके बाद आगे देखिए क्या कहता है, ये स्टेटमेंट भी सही है। यह पर्वत श्रृंखला केवल ताजिकिस्तान और अफगानिस्तान में फैली हुई है। तो क्या सच में ऐसा है? क्या केवल ताजिकिस्तान और अफगानिस्तान में फैला हुई है? तो ऐसा नहीं है। आप देखें तो किर्गिस्तान में भी यह दिखता है। या आगे बढ़ते हैं तो आप देखेंगे उज्बेकिस्तान में भी दिखाई देता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यह कथन तीसरा वाला सही नहीं है, और तीसरा वाला सही नहीं है, पहले दो सही है, तो हम कहेंगे एक और दो, ए हमारा सही उत्तर हो गया। निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? पहला है नील नदी का उद्गम विक्टोरिया झील से होता है, दूसरा है यह मिस्र के उत्तर में भूमध्य सागर में मिलती है, तीसरा है नील नदी केवल पूर्वी अफ्रीकी देशों से होकर बहती है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा ऐसे सही है या है? ए केवल एक और दो, बी केवल एक और तीन, सी दो और तीन, या डी उपरोक्त सभी। अब यहाँ पे देखिए कि नील नदी के बारे में पहले हमें पता होना चाहिए। तो दो नदियों से मिलकर नील नदी बनती है और उसी के आधार पर हम देखते हैं कि वह कहां से शुरू हुई पता चलता है। तो एक है ब्लू नील और एक है व्हाइट नील। तो अब हम देखें तो इथियोपिया की तरफ से हमें ब्लू नील दिखाई देती है और लेक विक्टोरिया से हमें व्हाइट नील निकलते हुए दिखाई देती है, और आगे चल के फिर इसे ही हम नील नदी के नाम से जानते हैं। लेकिन उद्गम शुरुआत एकदम देखें तो पीछे कहां से हो रही है, तो यहां पर हमें देखने को मिलती है विक्टोरिया झील पे। और विक्टोरिया झील जो है ऐसी जगह पे है जिसको हम कह सकते हैं तीन देशों का ट्राइजंक्शन है। इस पर हमने पहले चर्चा की है, अगर आपको याद है उन देशों के नाम तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। और आगे देखिए अगले स्टेटमेंट के लिए हमें इस मैप का सहारा लेना पड़ेगा, जिसमें कह रहा है कि यह मिस्र के उत्तर में भूमध्य सागर में मिलती है। अब मिस्र के उत्तर में भूमध्य सागर में, तो हमें मिस्र का उत्तर देखना होगा। तो देखिए ये मिस्र का क्षेत्र है और इसी के उत्तर में हम देखते हैं तो ये मेडिटेरियन सी है और इसी में जाके यह नदी मिल रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये स्टेटमेंट दूसरा वाला भी सही है। तो पहला वाला सही था, दूसरा सही और तीसरा नील नदी केवल पूर्वी अफ्रीकी देशों से होकर बहती है, क्या ये बात सही है? आइए देखते हैं।
अब पूर्वी अफ्रीकी देश कौन से हैं जो आपको अलग इन अलग अलग रंगों में दिखाई दे रहे हैं? ये पूर्वी अफ्रीकी देश हैं। लेकिन जो साउथ सूडान है, सूडान है, ये पूर्वी अफ्रीकी में नहीं है। तो अगर नील नदी इनसे भी बह रही है और इन देशों में ये नहीं शामिल हैं, साउथ सूडान और सूडान ये पूर्वी देशों में नहीं शामिल हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे जो स्टेटमेंट कह रहा था कि केवल पूर्वी अफ्रीकी देशों में, तो ये जो केवल कह दिया इससे ये बात गलत हो गई है, तो इसको हटा सकते हैं और हम कह सकते हैं एक और दो, ए यहाँ पे सही जवाब है। अब आगे बढ़ें, अगले सवाल को देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Golden Crescent में अफगानिस्तान, ईरान और पाकिस्तान है। फिर दूसरी बात यह है कि जो अफीम उत्पादन और वितरण का एक प्रमुख वैश्विक केंद्र है। फिर Golden Triangle लाओस, म्यांमार और थाईलैंड है। ये कह रहा है कि यह भी अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है और यहाँ पे भी बहुत बड़ी मात्रा में अफीम होता है। तो हमें इस तथ्य को भूल जाना है। सवाल में ऐसा कुछ तथ्य आपको नहीं मिलेगा, इतना ही मिलेगा जितना स्टेटमेंट है। आप इतने में ही इसको देख लीजिए, इसको अभी रहने दीजिए, तो भी हम सवाल को सॉल्व कर सकते हैं कि उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। कुल मिला के हमें ये जानना है क्या ये दोनों जगह अफीम से जुड़ी हुई हैं, Golden Crescent और Golden Triangle, और ये वही नाम है कि नहीं है। तो देखिए, Golden Crescent में अफगानिस्तान दिखेगा, ईरान दिखेगा, पाकिस्तान दिखेगा। ये है चांद की तरह डिजाइन उसका रहता है, इस क्षेत्र को हम देखते हैं। और Golden Triangle में बर्मा, जिसको हम म्यांमार के नाम से जानते हैं, थाईलैंड और लाओस, ये तीन देश आते हैं। अफीम उत्पादक देश दोनों ही हैं, तीन देश ये भी हैं और तीन देश ये भी हैं, मतलब ये दोनों ही Golden Triangle और क्रिसेंट हैं। तो हमारा ये जवाब जो है ये होना चाहिए कि यहाँ पे दोनों ही बातें सही हैं, यानी कि सी हमारा सही जवाब है। अब आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? ए है मलक्का जलडमरू मध्य मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच स्थित है। दूसरा है यह थाईलैंड की खाड़ी से प्रशांत महासागर को जोड़ता है। और तीसरा है यह सबसे व्यस्त अंतर्राष्ट्रीय शॉपिंग लेनों में से एक है। आपको बताना है कौन से कथन या कौन सा कथन इनमें से सही है। तो हमें पहले पता होना चाहिए कि मलक्का जलडमरू मध्य है कहां पे। आइए देख लेते हैं। मलक्का जलडमरू मध्य ये आपको दिखेगा, जिसको हम जानते हैं Strait of Malacca के नाम से। और ये देखिए किनके किनके बीच में है, मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच में। यानी कि मलेशिया और इंडोनेशिया को जो अलग कर रहा है वो कौन है, Strait of Malacca. पहला स्टेटमेंट तो सही हो गया, इन दोनों के बीच में है। यह थाईलैंड की खाड़ी से प्रशांत महासागर को जोड़ता है, क्या सच में ऐसा है? आइए देखिए, साउथ चाइना सी है और इससे आगे होंगे और यहां जाएंगे तो अंडमान सी है जो कि हिंद महासागर का हिस्सा है। तो साउथ चाइना सी और हिंद महासागर को एक तरह से जोड़ रहा है, लेकिन प्रशांत महासागर और थाईलैंड की खाड़ी को आपस में नहीं जोड़ रहा है, तो इसको हम हटा देते हैं, यानी कि ये गलत हो गया। फिर है यह सबसे व्यस्त अंतर्राष्ट्रीय शिपिंग लेनों में से एक है। अगर यही सबसे व्यस्त है ऐसा कहा होता तो ये गलत हो सकता था, लेकिन सबसे व्यस्त अंतर्राष्ट्रीय शिपिंग लेनों में से एक है, ये बात सही है। तो ऐसे में पहला और तीसरा सही है, तो हम कहेंगे बी हमारा सही जवाब है, केवल एक और तीन।
ठीक है, चलिए अब ये अंतरराष्ट्रीय शिपिंग लेन क्यों इतना महत्वपूर्ण हो जाता है, आप देखिए ये रास्ता ही ऐसा है। साउथ ईस्ट एशिया की तरफ हम जब आगे बढ़ते हैं उससे तो हमें ये रास्ता महत्वपूर्ण लगता है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? अब यहाँ पे भी सही कथन ही निकालने हैं। कैस्पियन सागर में खारे पानी की मात्रा अधिक होती है। फिर है यह रूस, कजाकिस्तान, ईरान, अजरबैजान और तुर्कमेनिस्तान के बीच स्थित है। और फिर तीसरा है कि यह सागर प्रशांत महासागर से जुड़ा हुआ है। अब आपको क्या बताना है कि कौन से, कौन सा कथन इनमें से सही है या है? केवल एक और दो, केवल एक और तीन, केवल दो और तीन या उपरोक्त सभी। अब देखिए कैस्पियन सागर खारे पानी की मात्रा यहाँ पे अधिक है, ये खारे पानी की झील है ये सागर, तो यहाँ पर खारे पानी की मात्रा जो है वो अधिक मात्रा में, ये बात भी सही है। फिर यह रूस, कजाकिस्तान, ईरान, अजरबैजान, तुर्कमेनिस्तान के बीच है। देखिए यह जो झील है यह किसी महासागर से लगी नहीं है, तो इन सभी जिन देशों की बात हो रही है उन सभी देशों से ये लगा हुआ है। आपको बस एक बार देखना है वो कौन-कौन से देश हैं, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो ये सारे के सारे देश जो हैं आपको इस नक्शे पर मिल जाएंगे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये स्टेटमेंट भी सही है। फिर उसके बाद ये तीसरा, लेकिन देखिए इसका जवाब आपको सीधे सीधे पता है कि ये सही नहीं हो सकता, क्योंकि कह रहा है कि यह प्रशांत महासागर से जुड़ा हुआ है, यह प्रशांत महासागर से नहीं जुड़ा है, जबकि वो इतने सारे देशों के बीच में है, किसी भी महासागर से जुड़ा हुआ नहीं दिखाई देता है। तो ऐसी स्थिति में आप कह सकते हैं कि यहां पर पहला और दूसरा सही है, उसके अलावा कोई भी सही नहीं है, यानी कि उत्तर हो गया ए, केवल एक और दो। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ें। निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? यहां पे भी यही देखना है सही कौन से हैं। ड्रेल जल डमरू मध्य, ड्रेक, ड्रेक जल डमरू मध्य अंटार्कटिका और अर्जेंटीना के बीच स्थित है, पहली बात। दूसरी है यह दक्षिणी महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ता है। फिर देखिए तीसरा वह कहता है कि यह दुनिया के सबसे सक्रिय जलमार्गों में से एक है। कितनी बातें इसमें सही हैं तो यही हमें देखना है। चलिए पहले ही हम देखते हैं कि ड्रेक जल डमरू मध्य है कहां पे, जिसको हम ड्रेक पैसेज भी बोलते हैं। यह है ड्रेक पैसेज या ड्रेक जल डमरू मध्य। अब आप देखिए एक तरफ दक्षिण अमेरिका का यह क्षेत्र आपको दिखाई देगा, चिली, अर्जेंटीना, और एक तरफ आप देखेंगे तो अंटार्कटिक क्षेत्र दिखाई देगा। अब इन दोनों के बीच में आप देखें तो ड्रेक पैसेज है। अब देखिए अंटार्कटिका और अर्जेंटीना, तो ये यहां पे हम देखें तो ये बात सही है। अब उसके बाद पहला स्टेटमेंट तो सही मिल गया, दोनों के बीच में है। यह दक्षिणी महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ता है, क्या सच में ऐसा है? तो आप देखिए ये अटलांटिक ओशियन है और ये साउथ ओशियन है या दक्षिणी महासागर है हम कहते हैं। तो इन दोनों को जोड़ने का काम क्या कर रहा है, ये ड्रेक पैसेज कर रहा है। तो ये स्टेटमेंट भी सही है।
अब आइए तीसरा, यह दुनिया के सबसे सकरे जलमार्गों में से एक है। अब दुनिया के सबसे सकरे जलमार्गों में से अगर एक होता तो हमें उनके इन दो भूखंडों के बीच में इतना गैप नहीं दिखाई देता जितना दिख रहा है। तो ऐसी स्थिति में हम कह सकते हैं कि अगर इतना गैप तो सकरा तो नहीं है, ये स्टेटमेंट गलत है। कितने सही हैं? पहला और यहाँ पे दूसरा, यानी कि यहाँ पे ए हमारा सही जवाब हो गया। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की तरफ आते हैं। सवाल है निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? देखिए, बेरिंग जलडमरू मध्य रूस और अलास्का के बीच स्थित है, पहला है। फिर दूसरा है यह प्रशांत महासागर और आर्कटिक महासागर को जोड़ता है। आपको क्या बताना है? उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है या है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। अब एक बार ध्यान से देखिए, यहाँ पे हम जब मैप में जाते हैं तो हमें एक बार के लिए दुनिया के नक्शे को जिस तरह से देखते हैं लगता है कि कहाँ एक तरफ रूस है और कहाँ एक तरफ अमेरिका है। लेकिन अगर हम उसको, उस नक्शे को एक गोला बना दें, यानी ग्लोब की नजर से देखें, तो रूस और अमेरिका बहुत ज्यादा दूर नहीं है। अमेरिका का यह अलास्का वाला जो क्षेत्र है जो मुख्य रूप से कनाडा से जुड़ा हुआ है, बाकी अमेरिका की मुख्य भूमि से अलग है, वह रूस के काफी करीब में है और इन दोनों के बीच में है Bering Strait. तो इसका मतलब क्या हो गया? बेरिंग जलडमरू मध्य रूस और अलास्का के बीच जो है ये बात सही है। दूसरा, यह प्रशांत महासागर और आर्कटिक महासागर को जोड़ता है, क्या ये बात सही है? अब देखिए, ये है आर्कटिक ओशियन, यहाँ पे जो बेरिंग सी है ये पैसिफिक ओशियन का पार्ट है, ठीक है। तो आर्कटिक ओशियन और पैसिफिक ओशियन को क्या जोड़ रहा है? बिल्कुल जोड़ रहा है, ये बात भी सही है। तो ऐसे में हम कहेंगे एक और दो दोनों सही है, यानी कि सी हमारा सही जवाब हो गया। आसान था। चलिए अब देख लेते हैं आज हम हमारा अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? पहला देखिए, फियोर्ड लैंड न्यूजीलैंड के दक्षिणी द्वीप पर स्थित है। दूसरा है, यह क्षेत्र हिमनदों द्वारा निर्मित गहरे जलमार्गों से बना है। तीसरा है, यह न्यूजीलैंड के उत्तरी द्वीप में स्थित है। आपको बताना है उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है या है। ए केवल एक और दो, बी केवल एक और तीन, सी केवल दो और तीन और डी उपरोक्त सभी। तो प्रयास कीजिए कि इस सवाल का आप सही जवाब दे सकें, क्योंकि अगर आप सही जवाब देंगे, प्रयास करेंगे जवाब देने का, तो हमें और बेहतर करने की प्रेरणा मिलेगी। फिलहाल के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं अगले एपिसोड में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पढ़ते रहें। धन्यवाद।
Dear Viewers, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।